नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
चार जुलाई को Jharkhand बंद, ओलचिकी हुल बैसी ने की घोषणा। घाटशिला के पावड़ा स्थित मांझी परगना महाल बखुल में आदिवासी पारंपरिक स्वशासन व्यवस्था की आधिकारिक संगठन ओलचिकी हुल बैसी की एक बैठक देश परगना बैजू मुर्मू की अध्यक्षता में हुई। बैठक में बैजू मुर्मू ने कहा है कि राज्य सरकार को संताली भाषा व ओलचिकी के मसले पर 27 जून तक ठोस कार्रवाई के लिए समय दिया गया था, लेकिन सरकार उसमें विफल रही। इसलिए अब ओलचिकी हुल बैसी ने 4 जुलाई को संपूर्ण Jharkhand बंद का आह्वान कर दिया है। बंदी सुबह सात बजे से शाम सात बजे तक यानी 12 घंटे की होगी। बंदी में रेल रोड चक्का जाम किया जाएगा, साथ ही व्यावसायिक प्रतिष्ठान व स्कूल को भी बंद कराया जाएगा। बंद से आवश्यक सेवाओं को मुक्त रखा गया है। उन्होंने कहा है कि ओलचिकी हुल बैसी राज्य सरकार से निवेदन करता है कि संताली भाषा के पुस्तकों का मुद्रण ओलचिकी लिपि में कराया जाए, संताली भाषा के शिक्षकों की बहाली अविलंब कराई जाए। मैट्रिक इंटर में खराब रिजल्ट पर सरकार सख्त, 200 स्कूलों पर कार्रवाई। Jharkhand सरकार यह जानने का प्रयास करेगी कि Jharkhand एकेडमिक काउंसिल की मैट्रिक और इंटरमीडिएट की परीक्षा में किन कारणों से कुछ स्कूलों का रिजल्ट बहुत खराब रहा। सरकार ने ऐसे 200 स्कूलों की पहचान की है। इन स्कूलों के प्रधानाध्यापकों या प्रभारी प्रधानाध्यापकों को Ranchi बुलाकर उनसे खराब परिणाम के कारण पूछे जाएंगे। साथ ही उनसे रिजल्ट में बेहतर को लेकर सुझाव भी लिए जाएंगे। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग इस बाबत इसी महीने दो दिनों का कार्यक्रम आयोजित करने की तैयारी कर रहा है, जिसमें इन स्कूलों के रिजल्ट की समीक्षा की जाएगी। प्रत्येक दिन सौ स्कूलों के प्रधानाध्यापकों को बुलाया जाएगा। विभाग के सचिव के रवि कुमार के अनुसार प्रधानाध्यापकों से रिजल्ट पर वन टू वन बात की जाएगी और उनसे पूछे जाएंगे कि आखिर उनके स्कूल का परिणाम खराब क्यों रहा, जबकि दूसरे स्कूलों का रिजल्ट अच्छा रहा है। Jharkhand के महुआ से बनेगी शराब, गोवा की कंपनी करेगी तैयार। Jharkhand के महुआ की इतनी ज़्यादा मांग बढ़ चुकी है कि अब वाइन बनाने वाली देश की चर्चित कंपनियां भी इसके कारोबार में शामिल होना चाहती है। प्रदेश में महुआ की बहुतायत मात्रा में पैदावार और सही रखरखाव नहीं होने से इसका व्यावसायिक इस्तेमाल नहीं हो पा रहा। दूसरी तरफ गोवा में ब्रांडेड वाइन बनाने वाली एक कंपनी ने Jharkhand में महुआ से तैयार होने वाली शराब की फैक्ट्री लगाने में रुचि दिखाई है। यदि ऐसा हुआ तो प्रदेश में रोजगार के मार्ग तो प्रशस्त होंगे ही, लोगों को आर्थिक रूप से भी मजबूत किया जा सकेगा। बता दें, राज्य में महुआ शराब का अवैध कारोबार वर्षों से चल रहा है। इसका ज़्यादातर फायदा शराब माफिया और उग्रवादी संगठन उठा रहे हैं। Jharkhand के जंगलों में मिलने वाले औषधीय गुणों वाले पौधे फूलों की बहुतायत के बाद भी पाँच साल में Mahua flower value addition development and control act लागू नहीं हो पाया है।
साहेबगंज के पहाड़ से निकल रहा खून जैसा पानी। साहेबगंज जिले के मिर्जा चौकी थाना क्षेत्र के मनरो अंचल अंतर्गत बेलभद्री पहाड़ की तलहटी से निकल रहा लाल रंग का पानी को लोग रक्त समझकर पूजा अर्चना करने में जुट गए हैं। लोगों की आस्था है कि यहाँ पर भगवान शिव का शिवलिंग है, इस कारण यहाँ से लाल रक्त स्राव हो रहा है। लोगों ने स्थल के चारों ओर पोल व खुट्टा गाड़ कर रस्सी के घेरे कर स्थल पर झंडा लगाते हुए प्रसाद चढ़ा रहे हैं। पूजा अर्चना कर भगवान शिव के जय जयकारा का घोष कर माता पार्वती की जय घोष से पूरे क्षेत्र को भक्तिमय में परिवर्तित होते नजर आ रहे हैं। इसके बाद जेसीबी के माध्यम से मिट्टी से स्थान को ढक दिया गया है। बता दें, सुबह होते ही आस्था पर भारी पड़े लोगों ने मिट्टी को पुनः खोदकर स्थल पर अगरबत्ती जलाकर पूजा अर्चना करना शुरू कर दिया है। जैक ने निजी स्कूलों व कॉलेजों के लिए बनाई नियमावली। Jharkhand एकेडमी काउंसिल जैक से संबद्ध राज्य के निजी स्कूलों कॉलेजों कक्षा नौवीं से बारहवीं तक का संचालन अब सरकारी स्कूलों कॉलेजों की तरह ही किया जाएगा। पहली बार जैक ने मान्यता प्राप्त निजी स्कूलों कॉलेजों में पठन पाठन कक्षाओं के संचालन, परीक्षा के आयोजन और प्रशासनिक व्यवस्था के लिए नियमावली बनाई गई। चार साल बाद पूर्ण जैक बोर्ड के गठन के बाद शनिवार को बोर्ड के अध्यक्ष डॉक्टर अनिल कुमार महतो की अध्यक्षता में बैठक हुई। इस बैठक में उक्त नियमावली को स्वीकृति प्रदान की गई। इस नई नियमावली के लागू होने के बाद राज्य के निजी स्कूल कॉलेज में कक्षा से लेकर परीक्षा तक सब कुछ सरकारी स्कूल की समय सारणी के हिसाब से चलेगा। जानकारी के अनुसार राज्य भर में लगभग एक हजार शिक्षण संस्थान जैक बोर्ड से संबद्ध है। बाबूलाल मरांडी ने कहा, नीतीश जी को अब संन्यास ले लेनी चाहिए। लोकसभा चुनाव 2024 के लिए सभी पार्टियां अपनी कमर कस चुकी है। लगभग सभी विपक्षी दल एक हो गए हैं और सत्तारूढ़ भाजपा को मात देने की कोशिश में भी लगे हैं। विपक्षी दलों का महाजुटान हो रहा है, जिसमें यह रणनीति बनाई जा रही है कि केंद्र की भाजपा सरकार को कैसे उखाड़ कर फेंका जाए। हाल ही में पटना में विपक्षी दलों की मीटिंग हुई थी। विपक्षी दलों के जुटान और उसमें नीतीश कुमार के शामिल होने पर बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि नीतीश कुमार को अब संन्यास ले लेना चाहिए। बाबूलाल मरांडी ने कहा, मैं नीतीश जी का सम्मान करता हूँ, वह परिवारवाद, वंशवाद, भ्रष्टाचार में नहीं है, लेकिन पता नहीं उनकी क्या मजबूरी और कमजोरी है कि वे परिवारवाद, वंशवाद को बढ़ावा देने वाली और भ्रष्टाचार में लिप्त पार्टियों को इकट्ठा कर रहे हैं। बिहार से रजरप्पा मंदिर पूजा करने जा रही यात्री बस हजारीबाग में दुर्घटनाग्रस्त। Jharkhand के हजारीबाग जिला में रविवार को सड़क दुर्घटना में एक की मौत हो गई और बारह से अधिक लोग घायल हो गए। सभी घायलों को इलाज के लिए अस्पताल पहुंचाया गया। गंभीर रूप से घायल लोगों को हजारीबाग रेफर कर दिया गया है। बताया जा रहा है कि यह हादसा तब हुई जब यात्री बिहार से रजरप्पा मंदिर पूजा अर्चना करने जा रहे थे, जिसके बाद बस दुर्घटनाग्रस्त हो गई। यह घटना हजारीबाग के चौपारण एन एच टू पर घटी है।
2024 चुनाव के लिए बीजेपी का मंत्र, बूथ जीतो चुनाव जीतो। भाजपा के प्रदेश संगठन महामंत्री करणवीर सिंह ने कहा है कि 2024 के चुनाव का बिगुल बज चुका है, इसलिए संगठनिक गतिविधियों के साथ संपर्क के समर्थन अभियान को गति देने की आवश्यकता है। उन्होंने संपर्क से समर्थन अभियान की तिथि को 10 जुलाई तक विस्तारित करने की घोषणा की। श्री सिंह शनिवार को भाजपा दक्षिणी छोटानागपुर प्रमंडल की बैठक को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा है कि जनसंपर्क अभियान का रुझान स्पष्ट झलक रहा है। जनता नरेंद्र मोदी को तीसरी बार भारत का प्रधानमंत्री बनाने के लिए संकल्पित है। उन्होंने कहा, हम बूथ पर सक्रिय हों, मोदी जी के मंत्र को लेकर बार बार हर घर के दरवाजे पर जाएं, केवल वोट के लिए नहीं, जनता की सेवा के लिए, उनके सुख दुख में सहभागी बनने के लिए। उन्होंने कहा है कि बूथ जीतो चुनाव जीतो, यही 2024 का एक मूल मंत्र है। मच्छरों का लार्वा नष्ट करने के लिए अभियान शुरू। बरसात के मौसम में मच्छरों के पनपने का खतरा बढ़ जाता है। ऐसे में मच्छर जनित रोगों को लेकर अस्पतालों को अलर्ट जारी कर दिया गया। वहीं जिला मलेरिया विभाग ने डेंगू, मलेरिया और चिकनगुनिया जैसे मच्छर जनित रोगों की रोकथाम को लेकर शनिवार से राजधानी के वार्डों में डोर टू डोर कैंपेन शुरू किया है। इस दौरान दो दर्जन परिसरों से लार्वा के सैंपल जुटाए गए। इस दौरान लोगों को घरों में या आसपास पानी जमा नहीं होने देने के प्रति जागरूक भी किया गया। जिला मलेरिया पदाधिकारी डॉक्टर एस करीम साबरी ने बताया कि अभियान के दौरान लार्वा मिलने पर उसे नष्ट किया जाएगा। मौसम विभाग की चेतावनी, थोड़ी देर में होगी बारिश। तीन जुलाई को Jharkhand में भारी बारिश के साथ अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग के मुताबिक तीन जुलाई को Jharkhand के उत्तर पूर्वी भागों में कहीं कहीं भारी वर्षा होने के आसार हैं। विभाग ने आठ जिलों में भारी वर्षा और वज्रपात का अलर्ट जारी किया है। इन आठ जिलों में संताल परगना का देवघर, dumka गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़ और साहेबगंज के अलावा धनबाद और गिरिडीह जिला शामिल हैं। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के मुताबिक पाकुड़ में अगले एक से तीन घंटे में हल्के से मध्य दर्ज की मेघ गर्जन के साथ बारिश की प्रबल संभावना है। साथ ही वज्रपात की भी आशंका है। इसे देखते हुए मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी कर दिया है। श्रावणी मेला से पहले स्पर्श पूजा के लिए बाबा मंदिर में उमड़ रहे भक्त। श्रावणी मेला शुरू होने के साथ ही चार जुलाई से बाबा मंदिर में अर्घा लगा दिया जाएगा। इससे पहले बाबा के स्पर्श पूजा के लिए श्रद्धालुओं की भीड़ बाबा मंदिर में उमड़ रही है। शनिवार को भी बाबा मंदिर में श्रद्धालुओं की काफ़ी भीड़ देखी गई। झमाझम बारिश में भी पूजा अर्चना के लिए भक्त कतार में डटे रहे। भीड़ अधिक होने से लोगों को घंटों कतार में रहना पड़ा। इस दौरान बाबा मंदिर में करीब अस्सी हजार श्रद्धालुओं ने स्पर्श पूजा की है। बता दें, सैकड़ों श्रद्धालुओं ने भीड़ से बचने को लेकर शीघ्र दर्शनम कूपन के माध्यम से पूजा की। आम श्रद्धालुओं की कतार क्यू कॉम्प्लेक्स तक पहुंच गई थी। भीड़ को कंट्रोल करने में जिला प्रशासन और मंदिर प्रबंधन को काफ़ी मकसद करनी पड़ी। शुभ तिथि होने के कारण श्रद्धालुओं ने अनुष्ठान भी कराए। वहीं बाबा मंदिर में कई वीआईपी भी पहुंचे। इनमें केंद्रीय खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्री पशुपति कुमार पारस, बिहार के श्रम मंत्री सुरेंद्र राम, सारठ विधायक रणधीर सिंह समेत अन्य शामिल हैं।
पहली से आठवीं तक के छात्रों को मिलेंगे मुफ्त स्कूल बैग। धनबाद के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों के लिए खुशखबरी है। कक्षा एक से आठवीं कक्षा तक के सभी एक लाख अठासी हज़ार सात सौ तैंतालीस छात्र छात्राओं को स्कूल बैग मुफ्त में दिया जाएगा। राज्य मुख्यालय से मिले निर्देश के बाद जिला समग्र कार्यालय ने प्रक्रिया शुरू कर दी है। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि पहली और दूसरी कक्षा के छात्र छात्राओं के स्कूल बैग पर मात्र एक सौ अड़तीस रुपये खर्च किए जाएंगे। वहीं कक्षा तीन से पाँच के लिए एक सौ अड़तालीस रुपये तथा कक्षा छः से आठ के छात्रों के लिए बैग के लिए एक सौ सत्तावन रुपये निर्धारित किए गए। बता दें एक सौ अड़तीस रुपये में किस तरह के बैग मिलेंगे, बैग की क्वालिटी कैसी होगी, इस तरह सवाल अभी से सवाल उठना शुरू हो गए हैं। धन्यवाद।